हेलो फ्रोबान स्वागेदे आप सभी के आप सभी के पसंदा यूट्यूब चैनल राय एजुकेशनल में मित्रों आज बात करेंगे स्मार्ट मैं ट्रिक्स की सिरीज में यह अगला वीडियो है और आज बात करेंगे प्रतीशत में उत्रिन और अनुत्रिन चार्तों का जो प पर डे और इससे पहले आपने त्रिक्स ना देखी हो तो चैनल के प्लेडिस में विजिट करें मैंने महाँ पर प्लेडिस्ट क्रेड की स्मार्ट मैट्रिक्स के नाम से आप उसको देखते हैं तो उसमें मोर दें 30-plus वीडियों है और पर डे एक ट्रिक वीडियो आपके लि मत भुलिएगा और ट्रीक अच्छी लगे तो लाइक जरू करिएगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो चलिए मित्रूप प्रश्ण से डिरेटली हम लोग अपने वीडियो के शुरूआत करते हैं प्रश्ण कुछ हैसा है कि कि किसी परिक्षा में 80% छात्र हिंदी वि तो आपको जो पता है वो यह है कि इसमें जो प्रश्ण पूछा गया है कि 80% हिंदी में पास हैं बच्चे 85% अंग्रेजिम पास हैं और 75% दोनम पास हैं तो इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है ऐसे प्रश्ण अगर आस्तक आ रहे हैं और आप छोड़के आते हों य बेसिक फंडामेंटल स्मार्ट ट्रिक मिल गई है करना क्या आपको यह आपको वेंड डाइगराम आप जानते हैं जी हाँ वहीं करना है आपको कुछ नहीं करना करना क्या है देखिए आप बस एक चीज़ को याद रखिए कि जब भी हम सरकल बनाएंगे हमारी मास्टर ट्र कितना भी सरकल बना लें लेकिन सब में एक ही चीज होनी चाहिए जैसे कि पास है तो सब में पास प्रतीशत ही रहना चाहिए एक में किसे में फेल प्रतीशत नहीं होना चाहिए उसको करना पड़ेगा पास में जैसे यहां पर दिया है 80 प्रतीशत चात्र हिंदी में चलिए कम सरकल ब virtuous नाम से इसमें 80% झातर है खीक है और एक है आपका 85% Wenow practices यहां common का ऐसे बनेगा ईहां पर 85% छातर इंगलिश्द में पास है इसमें कितना है यह 75% कितना है 75 फोरसे नहीं पास पास एक चीज याद पासिंग का है यहां पर लिखा मैंने हिंदी के पासिंग छात्रों का प्रतिशत इंगलेस के पासिंग छात्रों का प्रतिशत और जो कॉमन में पास हैं मैंने फेल का कहीं भी जिक्र नहीं किया है तीनों जो लिखा है तो अब क्या करेंगे करेंगे यह कि यह दोनों सब्जेक इतना हुआ आपका आर्दुनी सोल 165 ठीक है और यह कॉमन है तो कॉमन को घटा लीजे 75 घटा लीजे बचा कितना 90 अब 90 प्रतीशत लोग पास हैं तो यहां पूछा क्या है अनुत्रिण कितने प्रतीशत हैं तो यह टोटल तो सो ही होता है ना सो में से 90 जाएंगे कितना बच करा रहा हूं इसलिए थोड़ा सा टाइम एक दू मिनिट का जो लग रहा है आप जब माइन में कल्कुलेट करेंगे तो वितिन वन टू सेकेंड आप इसको को सॉल्व करके आगे बढ़ जाएंगे और यह उन अपरतियों के लिए बहुत मैत्पूर है जो गनित के डर से कही भी मैं अच्छा स्कोर नहीं कर पाते तो अब उनके लिए लटरी लगने वाली बहुत अच्छा स्कोर लेका राने वाले हैं पूनवाता दू जब भी में पूछे गए हैं और इन सबका टाइप ऐसे ही रहता है इस वज़े से मैं यह दूहीं कोशन ले गाया हूं आप कमेंट करके जरू पताए घाल करेंगे एह करते हैं इसको भी हम सौल करेंगे क्यों कि हमारे पास मास्टर टृक्षाम अबОलाा एक नहीं करके सबसे सकाथ सरकल जब भी मरनाएंगे हम इसमें हमेशा हमक है लिखेंगेppe करल बंड्रिभ लिखेंगे या तो तो टोटल कितना होता है 100 प्रतिशत होता है ना तो 100 में से 20 गटाई कितना बचा 80 प्रतिशत तो 80 प्रतिशत क्या होंगे पास होंगे क्यों हम पास निकाले हैं क्योंकि हमको तीनों में पास रखना है ओके यहाँ पर क्या लिखेंगे हम यहाँ लिखेंगे 80 प्रतिशत दोनों common लेके चलेंगे, ठीक है, अब क्या करने वाले हैं हम, अब passing का इसमें देखेंगे, तो passing का कैसे निकालेंगे, इन दोनों को जुड़िए, 60 और 70 कितना हुआ, 130, 80 को घटा दीजे, 130 में से 80 घटाएंगे, तो कितना आया, हमारा आया, 130 में से 80 घटाएंगे, तो 50, तो 50 प्रति पृच्चाष्च प्रतिशत क्या हैं, ये 50 प्रतिशत पास हैं, क्या हैं, पास हैं, हमको फेल निकालना है, वैसे तो आंसर प्zar 50 ही आ है, क्यूंकि टोटल सौ यह होता, तरह सौमें से 50 गया नहीं साखते हैं कि पास पास वाला सर्कल बनाया है तो जो जो में नीखालेंगे क्ल्कुलेशन करें वह पास प्रतिशत आएगा तो 50 प्रतिशत हमारे पास आया और फ्युल निकालने के लिए सो में से जो आया प्रतिशत उसको घटा दीजे यहनि 50 प्रतिशत आपके दुनों विशय में फेल है तो I hope कि आपको यह ट्रिक बहुत अच्छी लगी होगी अगर मैं मान लू जिए इस पे और कुछ आपके प्रशना है जैसे कुछ calculation बस देखे प्रशना रटने के चक्रम पढ़ेंगे तो नहीं हो पाई कि ट्रिक्स अपकी basic background आप समझते हैं तो calculation कर ले जाएंगे जैसे प्रशना कुछ ऐसा है यहाँ पर एंग बदल दे यहाँ 80 प्रतिशत कर दे यहाँ पर कर दे आपका माली जे 50 प्रतिशत कर दे ठीक है और यहाँ पर जो दोनों में fail चातना है इसका प्रतिशत कर दे 10 प्रतिशत ठीक है 80 50 10 फिर यहीं प्रशन पूछे कैसे करेंगे तो यहाँ पर fail है तो fail को pass में convert करेंगे तो यहाँ पर पहले सबसे पहले 10 दिया है fail और यह दोनों पास में है तो हमेशा हमको pass में यहाँ fail में रखना है तीनों को तो इसको 10 convert करेंगे सो में से 10 गया 90 यहाँ गया pass में अब इन दोनों को जोड़ दीजे 85 13 130 130 130 में से 90 घटा दीजे कितना बचा आपका 40 तो जो यह आएगा यह क्या आएगा pass प्रतिशत क्यों क्यों क्योंकि यह सारी चीजे हमने pass प्रतिशत में रखी है इसलिए हमारा pass प्रतिशत आया अब अनुत्रिण कितने हो है यानि fail कितने हो है वो प्रतिशत निकालने के लिए इसको घटा देंगे 100 में से और total याद रखेगा तो more than आपकी 30 प्लस वीडियोज हो चुकी है तो प्लेइलिस्ट जरूर विजिट करिया करिया आपके लिए प्लेइलिस्ट बनाया जाती है चलिए दिखाते हैं आपके लिए कि कौन-कौन से वीडियोज हमने अपलोड किये है अपने प्लेइलिस्ट में तो मित्रों आगे हम लोग अपने चैनल पर और यहाँ पर आप सब देखते हैं यह होम है ठीक है होम है वीडियोज है यहाँ प्लेइलिस्ट इसी प्लेइलिस्ट पर आपको जाना है प्लेइलिस्ट पर हमने क्लिक किया जैसे ही तो धेर सारी प्लेइलिस्ट आ गई और आप आपके लिए important कौन सी playlist है आपके लिए important है यह math smart tricks है इसमें देख सकते हैं 33 वीडियो है यह 34 वीडियो जो आप लोगों के लिए बन रही है इसमें हो जाएगी तो आप number of videos हो जाएंगे 34 तो इसमें हम लोग क्लिक करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए कौन कौन से topic पर हमन की थी LCM SCV पे भी और और देख सारी ट्रिक्स हैं जैसे आप यहीं देख सकते हैं इसमें important है कौन कौन से पलक जबगते हैं आपके लिए smart trick है divide कैसे कर सकते हैं शेष वाले प्रशन बहुत important थे आपने बोले थे कि शेष में वीडियो बना दीजेगा तो यहां देख सकते है number of questions जिसकी वीडियो आप चाहते हैं यहां दीके शेष फल की भी एक वीडियो बनी थी इसके बाद मैंने एक शेष फल की वीडियो बहुत smartly अभी कुछ दिन पहले बनाई थी जो आप लोग ने काफी ज़्यादा पशंद की है और अभी कुछ दिन पहले मैंने गुड़न करिए और इसकी help से आप बना सकते हैं सब बेस्ट आफ लग विजिट जरू करिए और सारे वीडियो इसको शेयर जरू करिया करिए थैंकियो समाच